हेलो एरिवान, वेलकम टू फार्मारोक्स यूटूब चैनल, फार्मारोक्स की यूटूब एज्जूकस्ने चैनल में आपका स्वागत है आज की उडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे फैंटीन कैपसुल के बारे में तो जिसके अंदर में सॉल्ट कंपोजिशन होता है फैंटी को नाजवल तो उसकी डेटेल स्टेडी करते हैं और जानेंगे उसके यूज के बारे में उसका डोस क्या होता है सैडिफेक, वार्निंग कॉंटर इंडिकेसन सो और जानेंगे के फैंटीन कैपसुल का सही हुपयोगा किस तरह से कर सकते हैं तेक्सपर लेक्चर बायमर सर असिस्टम प्राफिसर एंड फाउंडर ओप फार्मरोक्स थेंक्यू पर वीन फार्मरोक्स फेमिली अपडेटेट रही है फार्मो नलिज के साथ सीखे अलग अलग बीमारियों के बारे में उनके उपचार के बारे में कौन सी दवा उसमें यूज होती है उनके डोस, साइड इफेक, वार्निंग, कॉंटर इंडिकेसन एक साल तक Affordable Price में Farmerox के अप उपर तो ये कॉर्स आप एक्सेस कर सकते हैं Farmerox के अप उपर तो अगर आपके पास Android Phone है तो Android आप डाउनलोड करें आइफोन यूजर है तो App Store से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर 901631-2020 नमबर पे आप हमें call या whatsapp कर सकते हैं साथ ही हमारे second channel को subscribe करके भी हमें support करे link हमने आपको description box में दे दी है तो आप जानते है fentin capsule के बारे में तो यह ऐसे class का medication है कि जिसको हम antifungal medications कहते हैं और यह जो फूख जो develop होती है उसके growth को कम करके अपनी pharmacological action देती है और अलग-अलग fungal infections को treat करती है इसके अंदर जो salt composition है वो है fenticonazole की जो एक antifungal medication है और यह manufacture करते है sun pharma तो detail जानते हैं अब यह medication के fenticonazole actual में क्या है तो यह एक imidazole derivative antifungal medication है कि जो especially अपनी local action देता है और उस खास कर वो vulvo-vaginal candidiasis के treatment में सबसे ज़्यदा यूस के ज़्यदा है और यह अलग-अलग micro-organism जैसे कि यहाँ पे आप एक फूग देख रहे है diagram के अंदर यह वाली तो उसका नाम है malasia, furfur और second जो नीचे देख रहे है second diagram में वो है candida albicans तो यह दोनों fuchs से होने वाले जो fungal infections होते है उसको यह fenticonazole जो है वो treat करता है तो अब उसके label के study करे तो fenticonazole जो है वो उसका salt composition है और 600 mg की strength में यह available यह vaginal tablets रहती है और fentin जो है उसका brand name है और इसके manufacture है sun pharma अब packing के अंदर सिर्फ एक ही capsule रहती है because single dose therapy के लिए यूज के जाता है यहापे आप देखो कि सिर्फ और सिर्फ सेंटर में यह एक capsule आप यहाँ पे देख सकते हैं बाकी यहाँ पे capsules जो है वो नहीं होते सिर्फ और सिर्फ एक capsule जो है वो packing के अंदर होता है because यह single dose therapy के लिए यूज के जाता है अब उसके label के detail study करें तो label में खास यहाँ पे लिखा है कि for intra-vazinal use यह आपको खास दियान रखना है इसको vazinal tablet के तौर पे as well as vazinal capsule के तौर पे ही आपको use करना है और अरल यूज को नहीं खानी है यह खास दियान रखना है फिर यह एक soft gelatin vazinal capsule है कि जो vazinal cavity के अंदर ही insert करने के लिए use के जाता है फिर फेंटी को नाजल उसके अंदर present is 600 mg के अंदर साथ में titanium dioxide उसके अंदर present है कि जो color use कया गया है जो capsule के cell बना ले में as well as जो preservative जो होता है capsule cell के अंदर वो ethyl hydroxy benzoid sodium होता है and sodium propyl paraben फिर storage जो है वो 25 या फिर उससे ज़्यादा temperature पे storage जो नहीं करते और यहाँ पे लिखा है sun pharma कि जो main उसके manufacturers भी हम कह सकते है या फिर जो marketing करते है उसका तो यहाँ पे आप देख सकते है detail में उसका composition जो है उसके back cover पे भी detail में दिया होता है कि phanty gonazole nitrate जो है वो उसके अंदर जो है वो present है 600 mg की strength के अंदर और यह soft gelatin capsule जो है वो कही जाते हैं कि जो self for self vaginal use के लिए आप उपयोग मिलेते हैं तो उसके use हम देख लिए कौन से अलग अलग medical condition में fentin vasinal capsule use की जाती है तो एक तो जब आपको yeast infection होता है fungal infection होता है vasinal infection जो हम कहते है vasinal redness itching, discharge, leucuria और vasinal swelling तो यह सभी medical condition में fentin vasinal capsule जो है वो use किया जो उसके dose की हम बात करें तो single dose तेरा पे रहती है यह जो 600 mg की capsule है वो रात में आप आपकी vasinal cavity के अंदर रखते है और सिर्फ और सिर्फ single dose तेरा पे रहती है mechanism के बात करें तो यह specially क्या करता है यह fungal की जो cell membrane होती है उसके development के उपर जो वो असर कर देती है ने अलग अलग तरीके से यह काम करते के समझो की candida albican से तो उनके अंदर जो protease जो enzyme होता है या फिर protease acid का जो secretion होता है उसको inhibit करके अपना काम करता है फिर यह cytoplasmic membrane की जो cell membrane की जो मैंने बात के कि यह पूरा cell membrane जो होता है फूक का उसको develop नहीं होने देता है उसको damage कर देता है और तिसरा cytokrome oxidases and paroxy जो होते हैं उनको block करके अपनी action देता है कि जैसे यह fungal cell है वो develop नहीं हो पाता और उसकी growth काम हो जाती है और इस तरह से आपका fungal infection यह medication लेनी के बाद ठीक होता है अब बात करें उसके pregnancy के दौरा हम use की तो pregnancy के दौरान उसको use करना जो है वो unsafe है because यह जो है वो contraindications की list में है कि pregnancy में safe नहीं के जाती तो pregnancy में आप उसको use नहीं करें बड उसके safe alternatives आप use कर सकतेगी जैसे कि clotrimazole vaginal जो tablets या फिर capsules आते हैं या फिर आप himalya weasel भी use कर सकतेगी जो एक safe option बनते है pregnancy के दौरान पर fentin को आप specially pregnancy में use नहीं नहीं उसके कुछ side effects होते हैं जैसे कि vaginal burning sensation आपको हो सकते हैं इसको insert करने के बाद फिर application side पर reactions होना burning में लगे थोड़ा जलन जैसा होना, irritation जैसा होना कुछ लोगों को uaching readiness या फिर skin irritation जैसे side effects होते हैं सबी case में नहीं होता कुछ ही लोगों को होता है सबी को ये side effects नहीं हो दे तो ये खास ज्यान रखे आप अगर आपको कुछ भी ऐसे reactions होते हैं तो तुरंत उसको लेना बंद कर दे और future में भी आप उसको use ना करें फिर से अब उसके warnings के हम बात करें contraindications की तो कौनसी condition में आपको fentin, virginal capsule use नहीं करने हैं तो अगर तीन symptom आपके अंदर है पहला symptom है, abdominal pain भी है प्लस, fever है 100 degree से ज़्यादा और तिसरा virginal discharge आ रहा है with foul spelling, तो ये तीनो combination में है ये खास समझे कि आपको दर्द भी हो रहा है साथ में बुखार भी है और discharge भी आ रहा है तो ऐसी condition में use ना करें बट समझो कि normal सिर्फ virginal discharge है तो उस वक्त use होती है बट साथ में fever भी है और abdominal pain है तो use नहीं करें बिकॉज उस वक्त जांच कराने जरूर है कि वो सायद दूसरे टाइप की जो virginal infections जो होते है जो bacteria के करन होते है या फिर जो PID की जो हम condition कहते है वो भी हो सकते है जिसको pelvic inflammatory disease कहते हैं तो ये खास आप ध्यान रखें हमारी second channel को subscribe करके support करें medicine course को access करें farmer hooks के अब उपर link description box में मिल जाएगी या फिर हमें 901631 2020 भी हमें whatsapp कर सकते हैं तो medicine course को access करने के लिए हमें जरूर से whatsapp करें link description box में मिल जाएगी या फिर 901631 2020 हमें call या whatsapp कर सकते हैं good luck and all the best